नमस्कार, मैं हूँ अनुराग, आप देख रहे हैं मेरे साथ बेबाक बात। बेबाक बात में आपका स्वागत है। आज कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और कांग्रेस के विचार विभाग के प्रमुख भूपेंद्र गुप्ता जी हमारे साथ में। भूपेंद्र जी, आपका बहुत बहुत अभिनंदन है। जब कोई भी राजनीतिक दल सत्ता में आता है तो तरह तरह की चीज़ें निकल के सामने आती हैं और विचार वो है वो बड़ा गौण हो जाता है।
सही बात आप कह रहे हैं। विचार को लेकर पिछले दो दशक से भारत में ज़्यादा बातचीत नहीं हुई और जो विचारशील राजनीति जहाँ पर होती है, उसको निंदित करने की भी चेष्टाएँ हुई हैं। एक आक्रामक राजनीति को सजगतापूर्वक और बहुत ही लक्ष्यबद्ध करके देश में फैलाने की कोशिश की जा रही है और लोगों में जो है आक्रामकता उन्माद की सीमा तक भेजी जा रही है, जिससे विचार पिट रहा है। तो ये एक सा, सामयिक ज़रूरत है कि विचार को लेकर सारे राजनीतिक दल सजग हों और जो लोग इस तरह की चेष्टाएँ कर रहे हैं कि वो आक्रामकता को, को विचार बनाने की कोशिश कर रहे हैं, उन्माद को विचार बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसी शक्तियों को देश हताश करे।
आक्रामकता, उन्माद ये भी विचारों से निकल के आते हैं।
ये ये जो है ये रणनीति के हिस्से हैं, ये सहजता नहीं है ये, और ये सहज रूप से नहीं आते हैं, ये रणनीति के तहत लोग उसको अपना जो है लक्ष्य बना रहे हैं और <clears throat> उससे देश का नुकसान हो रहा है।
आक्रामकता, उन्माद दो शब्द हैं, इसके बारे में हम आपसे बातचीत करते रहेंगे, लेकिन उससे पहले हम विचार की बात करते हैं। पहले जो विचारक थे राजनीतिक दलों के पास, बीजेपी हो, कांग्रेस हो, वामपंथी दलों, तमाम सारे दल हमारे यहाँ सदैव रहे हैं, और जो विचारक थे वो पार्टी के थिंक टैंक माने जाते थे। अब तो मैंने ये देखा है, आप इसको अन्यथा मत लीजिएगा, बीजेपी हो कांग्रेस हो, विचारकों को साइड में रखते जा रहे हैं।
नहीं, आपकी बिल्कुल चिंता जायज़ है और बाकी लोग भी इस पर चिंता कर रहे हैं और जो समाज के अंदर जो सक्रिय सात्विक शक्तियां हैं वो भी इस पर विचार कर रही हैं। तो ये निश्चित रूप से ये हो रहा है और इसमें समाज को पार्टिसिपेट करना पड़ेगा कि वो इनसे ऐसे शक्तियों को मदद करें। आज आपसे मैं कहना चाहता हूँ कि जो देश किसी भी राष्ट्र में सबसे बड़ा सवाल होता है राष्ट्रीयता का, नेशनहुड का, तो राष्ट्रीयता को लोग जो है आज महत्व कहाँ दे रहे हैं? आज जो है वो व्यक्तियों को महत्व दे रहे हैं, समूहों को।
नहीं, राष्ट्रवाद की बात हो रही है, पूरे देश में राष्ट्रवाद की बात हो रही है।
राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद जो है बिना राष्ट्रीयता के कैसे संभव है? एक ही राष्ट्रीयता के दो लोगों में जब हम विभेद खड़ा करने की कोशिश करेंगे, एक ही राष्ट्रीयता के दो दो समूहों के बीच में जब हम नफरत फैलाने का काम करेंगे, तो राष्ट्रवाद कैसे जिंदा रहेगा? ये राष्ट्रीयता से अलग नहीं हो सकता, नेशनहुड से अलग नहीं हो सकता। जिन लोगों ने कस्में खाई हैं इस राष्ट्र का हिस्सा बनने के लिए और उन्होंने अपनी पहचान बना माना है इस राष्ट्र को, उनके साथ आप जो है परिवर्तित व्यवहार नहीं कर सकते और ना करना चाहिए, ये संविधान भी कहता है। लेकिन चेष्टाएँ इससे विपरीत हो रही हैं और जो लोग कर रहे हैं वो संविधान के साथ घात कर रहे हैं।
नहीं तो आपको लगता है कि ऐसे लोगों को जो जिस तरह आप बता रहे हैं, तो क्या लोग इसका माकूल जवाब बन के सामने नहीं आ सकते?
आएगी जनता, आएगी जनता सजग हो रही है। आप देखें मध्य प्रदेश में जो सरकार गई है वो क्यों गई है? इस अति अतिशय अतिरंजनापूर्ण जो एक व्यवहार था, जो घमंड था, गुरूर था, जनता को एक ड्रोन कुचल देने का जो एक दुस्साहस था, उसी को तो जनता ने नकारा है और उसने जनता जनता ने उसको वापस कर दिया है। कैसे ठाका मार के लोग कहते थे कि कांग्रेस की हैसियत क्या है, कांग्रेस के पास है क्या, कांग्रेस तो जो है कहीं खड़ी दिखाई नहीं देती है। और उनकी रैलियां, उनके तमाशे जो जनता के पैसे से हो रहे थे, अंततः जनता ने धराशायी कर दिए।
जनता अब आपसे खुश है, मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार है, आपको लगता है कि जितना भी समय हो गया है, तकरीबन तीन महीने के आसपास होने जा रहा है, तो स्थितियाँ सारी नियंत्रण में हैं, माकूल हैं?
देखिए, निश्चित रूप से समय बहुत कम हुआ है। मध्य प्रदेश की में जो कमलनाथ जी ने जब सरकार ली तो एक खजाना खाली सरकार हुई और ऐसा पहली बार हुआ कि जाती हुई सरकार ने निर्लज्जता से ये कहा कि खजाने में तो कुछ है ही नहीं, करोगे क्या और कैसे आप अपने वचनों को पूरा करोगे। भारत कांग्रेस तो झूठ बोल रही है, ये कर ही नहीं सकती, हम तो क्योंकि कुछ खजाने में छोड़कर ही नहीं गए। ऐसा पहली बार हुआ कि किसी सरकार ने निर्लज्जता से ये कहा कि जैसा हमें मिला था पंद्रह साल पहले, हम वैसे ही छोड़ के जा रहे हैं।
इस पूरे उसमें कहीं कमलनाथ जी का विजन अभी तक सामने नहीं आया कि कमलनाथ जी क्या करना चाहते हैं, कौन सा काम करना चाहते हैं। उनका जो एक मुख्यमंत्री का विजन होता है, वो विजन अभी तक सामने नहीं आया।
देखिए, बहुत बारीकी से देखने की ज़रूरत है। ये जो नकली मुद्दों की गर्द में छुपाने की कोशिश कर रहे हैं कर रही है आज सा, सामने वाली पार्टियां, उसमें आपको जो है उनके विज़न को देखें तो थोड़ा उससे अलग हट के देखना पड़ेगा। आप देखें कि पहले दिन सरकार ने अपने वचन की पूर्ति की, क्योंकि पहला और महत्वपूर्ण सवाल ये था कि जनता का सरकार पर भरोसा हो, सरकार की बात पर भरोसा हो। आप देखें कि आज भारत में ये सबसे बड़ा संकट है, पूरा विश्व इस पर हंस हंस रहा है और भारत की हंसी उड़ाता है। हमारे ना आंकड़े विश्वसनीय हैं, ना हमारी जो है स्टेटिस्टिक्स विश्वसनीय है। और जब झूठे आंकड़े और झूठे सांख्यिकी पर आधारित होकर जब योजनाएं बनेंगी तो वो योजनाएं भी सच्ची नहीं होंगी।
भूपेंद्र जी भूपेंद्र जी जब लोग तर्क हजम करना सीख जाते हैं तो आंकड़े उठा के एक तरफ रख दिए जाते हैं। आप विचार पे काम करते हैं, इसको आप मानते होंगे। और ये आज से नहीं, मुझे लग रहा है कि नब्बे के दशक के बाद इसकी शुरुआत हुई है कि नकली आंकड़े, गलत जानकारियाँ, झूठी चीज़ें प्लांट होती नहीं। कोई राजनीतिक दल हो, मेरा सब पे आरोप है ये, अपने अपने तरीके से अपने अपने फ़ायदे के लिए आंकड़ों का दुरुपयोग और सदुपयोग करते रहे।
मैं कुछ जो मैं ऐसा हो सकता है कि आपकी सोचना आपका कुछ हद तक, लेकिन जो शासकीय आंकड़े होते हैं, जो आंकड़े विकास से संबंधी आंकड़े होते हैं, जो आंकड़े जो है, अब एक नदी में पानी बह रहा है, कितना पानी बह रहा है इसमें तो विवाद नहीं हो सकता ना। या एक तार में कितनी बिजली डाली जा रही है, इस पर तो विवाद नहीं हो सकता ना। कुछ ऐसे सांख्यिकी होती है जिन जो विवाद से परे होती है, उस सांख्यिकी से भी अगर धोखा होने लगे, एक खेत में कितना अनाज पैदा हुआ है, अगर ये भी हम झूठा बताने लगे तो उसके आधार पर बनने वाली योजनाएँ कैसी होंगी, वो भी झूठी होंगी। और यही इस प्रदेश में हुआ है और ये अब राष्ट्रव्यापी हो गई है ये चिंता।
नहीं, आप जो कह रहे हैं इसमें मैं तमाम जगह ग्रामीण इलाकों में ज़्यादा जाता हूँ, शहरों में मेरी रुचि कम है। वहाँ लोग चाहते हैं कि कमलनाथ साहब की सरकार बनी, कांग्रेस की सरकार बनी, अब एक्शन होना चाहिए। व्यापम का घोटाला था तो उसके जो आरोपी हैं वो शिक्षकों के पीछे नजर आने चाहिए, क्योंकि लगातार कांग्रेस आरोप लगाती रही, दिग्विजय सिंह जी, कमलनाथ जी, ज्योतिरादित्य जी, आप सारे लोग एक मंच पे मैंने देखा, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई बड़ी, कपिल सिब्बल साहब से लेके सब, और इसमें मेन कल्पिट कोई और है, वो हमेशा बचता रहा। तो क्या उस पर कभी एक्शन ले पाएगी सरकार आपकी?
निश्चित रूप से लेगी। देखिए, आज हमारे पास सबसे बड़ी प्राथमिकता थी, चुनाव सामने आ गया था। चुनाव सामने आ गया तो पहले हमारी प्राथमिकता ये थी कि हमारी सरकार की जनता के बीच में ये साख पहले पैदा हो कि जो हमने कहा है हम उसे करना चाहते हैं, और हमने वो करके दिखा दिया। जो लोग कहते थे, विधानसभा में पूछा था ये शिवराज सिंह जी ने कमलनाथ जी से कि कमलनाथ जी ये तो बताइए पैसे नहीं है खजाने में तो पूरा कैसे करोगे, कहाँ से चुकाओगे कर्जा, क्यों झूठ बोल रहे हैं जनता से। सुनिए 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 तो तब कमलनाथ जी ने कहा था कि शिवराज जी बेचैन मत होइए, पंद्रह दिन बाद आपको आपको बताएँगे हम कि हमने कैसे माफ़ किया कर्जा। अब जब माफ़ हो गया तो रो, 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 रोना स्यापा मचा।
इसमें कई जगह देखने में आया, मेरे किसान मित्र हैं सीहोर में, उनका पाँच सौ रुपये माफ़ हुआ है।
तो पाँच सौ मेरी मेरी बात, जिस व्यक्ति ने पाँच सौ का ही कर्ज लिया हो,
ये इस इस इस, इस तरीके से नहीं, कर्ज तो ज़्यादा का है, ऑफिशियली है, कर्ज तो ज़्यादा है, इसके डॉक्यूमेंट हैं, खबरें चली हैं, खबरें छपी हैं।
संभव ही नहीं। मेरी बात आप लाइए, खबरें दिखा दीजिए, असंभव है ये, झूठ है ये कहानी। उसके पास उसने हो सकता है चार खातों में अलग अलग ले रखा हो। जब बैंक से वेरीफाई हो रहे हैं, आंकड़े टैली हो रहे हैं और कहीं पर भी जो है पैसे नहीं दिए जाते हैं, ये तो जो है सूचियां टंगेंगी और उसमें जो है नो ड्यूज सर्टिफिकेट होगा।
हाँ, उसका जो NEWS पहुंचा है पाँच सौ का, बाकी जो उसका लाखों का था वो छूट गया।
हाँ, तो नो ड्यूज सुनिए तो जिस सुनिए, जिस खाते में उसका नो ड्यूज आपको उसको मिला है उस खाते में पाँच सौ का ही कर्जा होगा, दूसरे खाते का उसको नो ड्यूज अलग मिल जाएगा, लेकिन उसको जोड़ के ऐसे थोड़ी देखा जा सकता किसी ने पाँच सौ रुपये का कर्जा लिया है तो उसमें दस हज़ार रुपये माफ़ हो जाएंगे, कैसे संभव है? तो ये
नहीं, इसमें कहीं गड़बड़ियाँ हैं। आप, आप इसकी सरकार से, चूंकि आप सरकार और संगठन दोनों के बीच में काम कर रहे हैं, तो इस तरह की जो छोटी-छोटी चीज़ें आ रही हैं उसको कहीं दिखवाएंगे कि गड़बड़ी है कहाँ से?
गया है तभी तो ये चीज़ें पकड़ी गई कि लोगों के नाम से झूठे कर्जे उठाकर जो है उस पैसे को बाजार में ब्याज पे चलाती रही है सरकार के लोग। वैसा भारतीय जनता पार्टी के जितने जो सूदखोर लोग थे वो क्या कर रहे थे, किसानों के नाम पर कर्जे निकाल के बाजार में चला रहे थे। मैं आपसे बताना चाहता हूँ, और ये धंधा जो है कब से चल रहा है? ये धंधा भारतीय जनता पार्टी की सरकार में 2007-8 से चल रहा है। जब हमारी सरकार ने कर्जा माफ़ किया था किसानों का बहत्तर हज़ार करोड़ रुपया, उसमें भी इसी तरह की नंगी लूट की गई। उसके कागज़ हैं, उसके दस उसके दस्तावेज़ हैं। सरकार ने जाँच की, सरकार ने खुद स्वीकार किया कि लूट हुई है फर्जी तरीके से ऋण वितरण में, और उसके बाद कार्रवाई नहीं की इन सरकार ने। 2007-8 की बात कर रहा हूँ मैं, 12-13 साल तक सोते रहे ये लोग और इस तरह की डाकेजनी को इन्होंने जो है प्रश्रय दिया।
ऐसे लोगों पे एफआईआर नहीं कराई अभी तक।
एफआईआर होगी। मैं आपसे क्या कह रहा हूँ कि हमारे को 70 दिन हुए, हमारे सामने जो चुनौतियाँ थीं वो चुनौतियाँ थीं कि हम अपने
नहीं भूपेंद्र जी, गड़बड़ी पकड़ने के बाद एफआईआर तो 24 घंटा बहुत होता है कि एक एक एप्लीकेशन जाए।
ऐसा ऐसा देखिए, ये कहने की बात है, बहुत अच्छी बात होती है कि 24 घंटे अगर उसमें भी जो है कोई त्रुटियाँ रह जाती हैं, अगर विधायक कुछ वैधानिक जो है वो चीज़ें होती हैं, परीक्षण होता है उनका, पिछली सरकार ने नहीं किया तो उन्होंने क्या तर्क उसमें रखे, सारी फाइलों की तलाश तफ्तीश होती है। जो चीज़ें सामने आ रही हैं उन्हें जांच होगी, उनको छोड़ा थोड़ी जाएगा। लेकिन मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि सवाल किस पर खड़े करना चाहिए? जो लोग 12 साल सोते रहे, आज देश में जो है 5 साल सरकार चलाई मोदी ने, और जो है राहुल गांधी से सवाल पूछे जा रहे हैं। ये पहला ऐसा मौका है देश के अंदर कि सरकार चलाने वाले से कोई पूछ ही नहीं रहा है, जो सरकार से बाहर था उससे सवाल लोग कर रहे हैं।
हम मोद, मोदी जी और राहुल गांधी की भी बात करेंगे। मैं अभी पहले मध्य प्रदेश की बात पे कि आम लोग, उनको बहुत उम्मीद थी, मतलब उम्मीदें नहीं, उन्होंने हिमालय जैसी उम्मीदें आप लोगों से, कांग्रेस से कर रखी थी कि आप सत्ता में आओगे, व्यापम से आप लोगों का दावे को माने, हम अपने दावे को देखें तो हर पांचवा घर कहीं ना कहीं बेरोजगारी की समस्या से जूझ रहा है और चाहते हैं कि उनके परिवार के व्यक्ति को नौकरी मिले। व्यापम ने आके कलंक मध्य प्रदेश के माथे पे लगाया। उसके बाद व्यापम से लेके ई टेंडरिंग तक तमाम सारे घोटाले कभी मीडिया कभी कांग्रेस सामने उठाते रहे अपने अपने तरीके से, लेकिन अब उन पे सत्तर अस्सी दिन बीत जाने के बाद बड़ा एक्शन अभी तक नहीं हुआ है।
नहीं, मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि 25 लाख किसानों का डाटा तैयार करना क्या एक दिन में हो जाता है? और उनको राहत पहुंचाना, उनके जो है खातों का कर्जा माफ़ कर देना, ये छोटा काम था।
नहीं, बिल्कुल आपने बहुत अच्छा काम किया, इसके लिए अलग अलग विभाग बने हुए हैं, कोई सारा सारी सरकार उसी के लिए नहीं लग गई, पुलिस उसमें नहीं लग गई।
सुनिए, सुनिए तो पूरी कोई भी कोई ऐसा कोई ऐसा सब चीज़ उसमें उसमें बहुत सारा अमला लगता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं और एक कंसंट्रेशन होता है। हमारे को सर जनता ने पाँच साल का मैंडेट दिया है, हम पाँच साल में सारी चीज़ें करके दिखाएंगे। हमने सौ, हमारी सरकार ने जो है कमलनाथ जी की सरकार ने सौ वचन पूरे कर दिए। ये छोटी बात है क्या? सत्तर दिन में हम सौ वचन पूरे कर चुके हैं। हमने एक एक ऐसा कोई वर्ग नहीं छूटा। स्वाभिमान योजना की तरह से इसके माध्यम से हमने जो है रोजगार की उत्पन्न करने की कोशिश की है। हमने जो है
एक रोजगार के मसले पे कमलनाथ जी का विजन क्या था मैं नहीं समझ पाया, लेकिन बड़ा हंगामा बरपा हुआ है कि आप ढोर चलाइए, आप बैंड बाजा बजाइए, उसके लिए ट्रेनिंग स्कूल खोल रहे हैं, ये सब क्या है?
बहुत अच्छी बात है, इसमें गलत क्या है? अंत्योदय की बातें कौन कर रहा था इस देश में?
और आखिरी आदमी कौन है? अगर एक व्यक्ति 25-30 साल की उम्र उसकी हो गई है, अब वो शिक्षित नहीं हो सकता और वो शिक्षा नहीं ले पाया, तो उस आदमी को क्या हम जहर दे दें या उस उसको ढोर नहीं चरवाएँगे?
उसको ढोर चरवाएँगे आप?
आज मध्य प्रदेश की सरकार एक हज़ार गौशालाएँ खोलने वाली है। अगर गौशालाओं के लिए हमको मैन पावर की ज़रूरत है, उसे कहाँ से लाएँगे?
गौशाला के जो तरीके हैं उसमें गौशाला से गायों को चरने के लिए नहीं भेजा जाता है आधुनिक तरीकों में सर।
सुनिए मेरी बात, अभी ये लोगों की जानकारी कम है और जो नकली कृषक पुत्र थे उनको इस बात की जानकारी, सुनिए मेरी पूरी बात, मुझे पूरी बात तो मुझे बात मुझे कहने मुझे कहने तो दीजिए।
मैं नकली कृषक पुत्र के नहीं, देश में डेनमार्क डेनमार्क दुनिया में सबसे बेहतरीन काम करता है, वहाँ ढोर चराने की परंपरा नहीं है।
ढोर चराना गौपालन की एक जो है एक्टिविटी है। अगर गाय को घूमने की आप जगह नहीं देंगे तो जो है गाय मर जाएगी। ये उसकी एक्टिविटी का हिस्सा है, उसकी दैनंदिनी का हिस्सा है। गाय के माथे पर आप हाथ नहीं फेरेंगे तो गाय जो है मर जाएगी। गाय गाय के साथ जो है एक तादाद में स्थापित करना पड़ता है, एक पूरी प्रशिक्षण का हिस्सा है, ये दक्षता चाहिए इसके लिए। और अगर जो है एक व्यक्ति जो पीछे छूट गया है, जो शिक्षित नहीं हो सकता, सुनिए मेरी बात,
नहीं तो इसके लिए क्या हम गौ पालन में दक्षता जैसा काम करने के बजाय ढोर चराना कहाँ से आ गया ये?
ये शब्द है पुरानी स्कीम है, बनाई हुई मामा जी की है, हम तो उसको लागू कर रहे हैं।
जब आप स्कीमों के नाम बदल रहे हैं तो इन शब्दों को भी बदल देते तो मुझे लगता है इस पर विवाद नहीं होता भूपेंद्र जी।
सुनिए, मैं ये सुनिए, कोई विवाद की जरूरत ही नहीं है। जो लोग शब्दों में उलझना चाहते हैं वो पिछले पच्चीस सदियों से उलझे हुए हैं, सड़कों के नाम बदल रहे हैं, योजनाओं के नाम बदल रहे हैं, इसी में तो उनने जीवन खपा दिया। इसके बजाय वो जनता की सेवा और उनके उत्कर्ष की बात करते तो ज़्यादा बेहतर होता। आज उनको जिस ठिकाने जनता ने ठिया उखाड़ा है उनका, इसलिए उखाड़ा है कि नाम नाम और शब्दों के अलावा उनके पास कुछ नहीं था। हम जो है उससे परे काम कर रहे हैं। और आपको मैं बैंड बाजे की थ्योरी बता दूं कि जो मुख्यमंत्री जी का सोचना है, कमलनाथ जी का, वो छोटा मोटा सोचना नहीं है। आज जो है हमारा जो परंपरागत म्यूजिशियन है, जो टिमकी बजाता था, जो रमतूला बजाता था, जो बांसुरी बजाता है, उनके लिए कहाँ इस जगह समाज में, वो आर्थिक गतिविधियों से नहीं जुड़े हैं। लेकिन आज बैंड की रिक्वायरमेंट ऐसी है कि शादी सागर में होती, जबलपुर से लोग बैंड बुलाते हैं, शादी भोपाल में होती, इंदौर से, नागपुर से लोग बैंड बुलाते हैं। तो ये जो ये जो, जो हमारा परंपरागत जो हमारा म्यूजिशियन है, जो परंपरागत हमारा छोटा छोटा जो है वह संगीतकार है, जो हमारी फोक संस्कृति से जुड़ा हुआ था, उसको क्या मर जाने दें? उसको हम प्रशिक्षित करके, दीक्षित करके, संयोजित करके, उसका समूह बना के अगर हम उसे एक बैंड के रूप में निर्मित खड़ा करते हैं तो वो आर्थिक गतिविधियों से जुड़ जाएगा, उसको ज़्यादा पैसे मिलने लगेंगे और म्यूज़िक और उसकी परंपराएं बची रह जाएंगी। ये सोच के साथ जो है,
आपकी सोच आपकी सोच बहुत अच्छी है, लेकिन जनता क्या सोचती है ये धीरे धीरे सामने आता है और वक्त वक्त पे जनता जो है मुझे लगता है वो सबका बैंड बजा देती है। कभी कांग्रेस का बजाए तो अभी बीजेपी का बजाए, अब किसका बजेगा ये वक्त बताएगा। और भूपेंद्र जी से हमारा चर्चा का ये दौर जारी रहेगा।
मैं आपके इस पे शब्द पे आपसे कहूँगा बहुत
फिलहाल लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
मैं कोस्ट गार्ड नहीं, पर समंदर पर होने वाली हर हरकत पर मेरी नज़र है।
I am not a sniper पर देश के दुश्मनों को बेझिझक शूट कर सकती हूँ।
मैं कोई पुलिस या आर्मी ऑफिसर नहीं, पर अगर मुझे किसी पर शक आए तो उसकी पूछताछ मैं अच्छी तरह से कर सकता हूँ।
ये कोई चेक पोस्ट नहीं, पर यहाँ से हर गलत काम करने वालों को रोक सकता हूँ।
मैं कंप्यूटर से घुसपैठ करने वाले आतंकवादियों को अपने हाथों से रोक सकता हूँ।
कोई भी ज़िम्मेदारी निभाने के लिए हमें किसी वर्दी, ओहदे या तजुर्बे की ज़रूरत नहीं। जहाँ हो, वहीं से देश की सुरक्षा की ज़िम्मेदारी निभाएँ। देश का सच्चा सिपाही बने। जय हिंद।
बेबाक बात में आपका फिर से स्वागत है। मेरे साथ विचारक कांग्रेस के बड़े नेता भूपेंद्र गुप्ता जी इस समय साथ में हैं। यारों के यार हैं भूपेंद्र जी, लेकिन तकरार खूब करते हैं। अभी हम बातचीत कर रहे थे बैंड बाजी को लेके। नो डाउट बहुत बढ़िया काम है बैंड बजाना इसमें, लेकिन समग्र जब आप विचार विभाग में काम करते हैं, विचार जब हम करते हैं तो बहुत समग्र करते हैं, वो फौरी तौर पे नहीं देखा जाता। बैंड खूब बजेगा साहब, बैंड बजाना कोई बुरी बात नहीं है, रोजगार के लिए बहुत अच्छा साधन है। और मध्य प्रदेश में जो स्थितियाँ इस समय कैसे भी रोजगार मिले ये बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें कमलनाथ जी के विजन को मैं सलाम करता हूँ कि वो सोचते हैं कि बेरोजगार, बेरोजगार, बेरोजगार और बेरोजगारी दूर हो। लेकिन सवाल ये उठता है कि डीजे के ज़माने में बैंड को पूछता कौन है? क्या आपके पास ऐसा कोई प्लान है? सुप्रीम कोर्ट तक इस पे कह चुका है कि डीजे को थोड़ा सा कंट्रोल किया जाए। आप देखें, अगर किसी बजते हुए डीजे के पास से कार निकाल दें तो कार हिल जाती है। आप विचार विभाग में पॉल्यूशन के ऊपर भी कई बार चर्चा करते होंगे, भांति भांति के पॉल्यूशन है। राजनीतिक पॉल्यूशन अपने किस्म का होता है, पर्यावरण का अपने किस्म का होता है, उसमें भी ध्वनि प्रदूषण एक बहुत महत्वपूर्ण है। तो क्या इसके बारे में भी कोई विचार किया जा रहा है कि डीजे पे कैसे अंकुश लगाया जाए?
ठीक है, आपने बहुत अच्छी बात की और आपको मैं बिल्कुल आप बिल्कुल आपकी बिल्कुल बात सही है और अच्छी बात है।
क्योंकि जब तक आप डीजे पे अंकुश नहीं लगाएँगे बैंड बाजों का भला नहीं होगा उन लोगों का।
ये विचार आया कैसे? कमलनाथ जी से जो है वो एक कार्यक्रम में छिंदवाड़ा गए हुए थे। तो छिंदवाड़ा में जो है उनकी एक बहुत अच्छा बैंड बजा रहा था वहाँ एक समारोह में, तो उससे उन वो मिलने आए उनसे, और मिलने आने में उन्होंने कहा कि साहब हम नागपुर में जो है एक ट्रेनिंग सेंटर डाल रहे हैं। उन्होंने किस बात का ट्रेनिंग सेंटर डाल रहे हैं? तो उन्होंने कहा हम बैंड का ट्रेनिंग सेंटर डाल रहे हैं। तो कमलनाथ जी ने उनसे पूछा कि भाई इसमें ऐसा क्या है ट्रेनिंग का? तो उसने जब उसको विस्तार से बताया तो कमलनाथ जी ने कहा कि तुम इस सेंटर को छिंदवाड़ा में डालो, हम तुम्हें सहायता देंगे। तो उन्होंने क्यों कहा छिंदवाड़ा में डालो? आज जो है छिंदवाड़ा में, बालाघाट में नागपुर से बैंड आते हैं। और ये आर्थिक गतिविधियाँ कहाँ के लिए संचालित होती हैं? नागपुर के लिए संचालित होती हैं। इतने बड़े बड़े बैंड, आपको मैं बताना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान के दुनिया में जो सबसे बड़ा बैंड था, मैहर बैंड, जो उस्ताद अलाउद्दीन ने खोला था, वो इसलिए खोला गया था कि बावन बच्चे अकाल में अनाथ हो गए थे, उनके माँ बाप मारे गए थे, वो बच्चे अनाथ थे। उन अनाथ बच्चों का जीविकोपार्जन कैसे हो? तो उन्होंने उसको बैंड बनाया, उनको सिखाया, उनको संगीत सिखाया, सिखाने के बाद उनका पालन हुआ उसी बैंड से और उसी में से रविशंकर पैदा हुए, दुनिया का सबसे बड़ा सितार बजाने वाला रविशंकर उसी उसी बैंड से पैदा हुआ। तो ये जो, ये जो चीज़ है, जो सोच है, सोच को विस्तार दीजिए अब आप। तो कमलनाथ जी ने उसे विस्तार दिया कि हमारे देश प्रदेश में ऐसे बहुत सारे कलाकार हैं, आर्टिस्ट हैं, जो इतनी पुरानी पद्धतियों से जुड़े हुए हैं कि बेचारे वहीं दफन हो जाएँगे।
नागपुर वाले बैंड अच्छा बजाते हैं।
तो उनको उनको बुलाया। ये तो हर जगह, जबलपुर का बैंड भोपाल आता है, कहीं दिल्ली से मथुरा से बुलाते हैं।
नागपुर में मैंने देखा कि संघ वाले भी वहाँ बैंड बहुत अच्छा बजाते हैं, वो भी घोष करते हुए निकलते हैं।
हाँ बिल्कुल, वो तो पूरे देश का बैंड बजा रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है और बज रहा है, ये तो बज ही रहा है। तो ये सोच उसके पीछे है कि हमारा वो वो कलाकार जो फोक से जुड़ा हुआ है, लोक संस्कृति से जुड़ा हुआ है, उसको एक आर्थिक आधार मिल जाए और वो एक व्यवस्थित एक सिस्टम से जुड़ जाए।
तो डीजे कैसे रोकेंगे? सवाल तो अभी वही है।
नहीं, डीजे तो रुकेगा, रोकना उसका कानून से रुक रहा है, कानून उसकी पर्टिकुलर जो, जो कहना चाहिए एक
क्योंकि जब एक एक गाड़ी पे डीजे बजता है तो आपके इक्यावन बैंड वालों का रोजगार खाता है वो।
आपकी बात बिल्कुल सही है, इस पर कानून है और उस कानून का सख्ती से पालन कराएगी सरकार। 39 डीबी से ज़्यादा का जो साउंड लेवल है उसे कंट्रोल किया जाएगा, नियंत्रित किया जाएगा, ये ज़रूरी है। आप जो कह रहे हैं बिल्कुल आवश्यक।
क्योंकि आप कितनी प्लानिंग कर लें, जब तक डीजे नहीं रुकेगा तब तक हम अपनी लोक संस्कृति को, हमारे लोकाचार है, विवाह हो या कोई और भी कार्यक्रम हो, हमारे यहाँ शगुन में बैंड बजाया जाता है, ढोल बजाए जाते हैं, तो उनकी वैल्यू तब है जब ये कान फाड़ू संगीत पहले रोका जाए।
आपकी बात से सहमत हूँ और इस पर सरकार सख्ती से पेश आएगी।
क्योंकि आप विचार विभाग में ढोर चराने से भी कोई आपत्ति नहीं थी। शब्द ये है कि एक लड़का जब इंजीनियर बन के आता है,
ये क्या सुनिए सुनिए भाग्य क्या है इस देश का, उसमें सत्तर योजनाएँ लिखी हुई हैं, लेकिन पढ़ने वालों की आँख केवल ढोर चराना पड़ रही, वो सबसे आखिरी योजना है उसकी। ठीक है, ये क्योंकि उनका चिंतन वैसा है, नकारात्मक सोच है। उस उसमें ये
ये ये कहीं मोदी जी का स्किल डेवलपमेंट ही तो नहीं है ये सब?
उसमें उस जो है इंजीनियर के लिए भी स्किल डेवलपमेंट है, उसमें आयुष के डॉक्टर के लिए भी स्किल डेवलपमेंट है, उसमें जो है मैकेनिक से लेके सारे सैकड़ों ट्रेड लिखे हुए हैं, लेकिन भैया को पढ़ने में केवल जो है वो ही आ रहा है ढोर चराना। क्यों? क्योंकि उनका दृष्टिकोण ये है कि अब इस अस्सी की लिस्ट की हमें आलोचना करनी है तो किसकी आलोचना कर सकते हैं।
नहीं, देखिए, अध्ययन इस तरह से था कि शिवराज सिंह जब भाषण देते थे, मुख्यमंत्री रहे हमारे देश के बड़े नेता हैं, जब वो भाषण देते थे तो वो कहते थे कि मैं चाहता हूँ कि मेरे प्रदेश से अंबानी निकल के जाएँ, टाटा निकल के जाएँ, ऐसे बड़े नाम हो। और कमलनाथ जी की जब योजना का चर्चा हुई तो ये हुई कि साहब बाजा बजाओ, ढोर चराओ, तो इस तरह से लोगों ने तुलनात्मक अध्ययन उसका किया।
एक भी अंबानी निकला क्या प्रदेश से पंद्रह साल में? एक अंबानी ज़रूर निकला, सब जानते हैं उसको, कैसे निकला वो। और कोई निकाला हो तो बता दें। अगर एक भी खेत जो है प्रॉफिट में आया हो तो बता दें। एक भी खेत में जो है उनने जिन जिन फ़सलों को वो उगवाना चाहते थे, उगी हो तो बता दें। उनके खेत में उगी वो अलग मसला है।
तो ये पंद्रह साल कर क्या रहे थे? शिवराज सिंह जी को भी देखें तो बारह तेरह साल क्या किया इन्होंने?
ऐसी साइफनिंग एजेंट नालियाँ बनाई जहाँ से धन बहता रहे, बहा है और खुलेआम ऐसे काम हुए हैं, निर्लजता से हुए हैं। संस्थानों को नष्ट कर दिया गया है, विश्वविद्यालयों में के कुलपति शराब पीने लग गए हैं और सरकारी धन से पीने लग गए हैं। सब काम तो हुए हैं, ऐसा कौन सा काम है जो नहीं हुआ?
नहीं, ये तो ये तो सदैव चलता रहा है। अब आरटीआई से जानकारियाँ आ जाती हैं। अब तो आपके यहाँ तो लड़कियाँ छेड़ने वाले लोग कुलपति बन के बैठ गए। इस पे तो अपन कोई टिप्पणी नहीं कर सकते, समाज का पूरा भट्टा बैठा हुआ है इसमें।
तो समाज से ही हम कहें, सब आप भी कहें, हम भी कहें मिलके कि इसमें कुछ सुधार की गुंजाइश हो, सरकार के साथ सहयोग करें, सरकार खड़ी होगी इसको सुधार करने में।
क्योंकि अब अभी मैंने देखा जब कुलपति कोई बने तो झूठी शिकायतें करने वाले कुलपति, महिलाओं के साथ अभद्र व्यवहार करने वाले कुलपति, तो ये कौन सी परंपरा है? अगर बीजेपी ऐसा कर रही थी तो कांग्रेस ऐसा करेगी तो इससे सुधार कहाँ आएगा?
नहीं नहीं, ऐसा ऐसा नहीं है, कभी
कि उनके शराब पीते थे तो हम लड़की छेड़ने वाला बना देंगे।
मैं मैं वो नहीं कह रहा हूँ, जो संस्थागत चीज़ें गलत हुई हैं मैं उनकी चर्चा कर रहा हूँ। हो सकता है कि हम, देखिए सिस्टम एक बहुत बड़ा सिस्टम होता है, उसमें हर चीज़ एक ही व्यक्ति नहीं करता है, अलग अलग लोग करते हैं। किसी स्तर पर कहीं कोई चूक हो रही है तो उनका समीक्षा भी होती है।
आप तो कांग्रेस कार्यालय में भी बैठे, ओएसडी बन के कमलनाथ जी के साथ भी कंधे से कंधा मिला के काम किया, तो उनका विजन क्या क्या चाहते हैं मध्य प्रदेश में?
कांग्रेस के, के, के में जो कमलनाथ जी का विज़न है वो पार्टी में भी परिवर्तन चाहते हैं, बदलाव चाहते हैं और वो प्रदेश में भी समृद्धि का एक बड़ा वातावरण बनाना चाहते हैं। आज से मैं कहूँ कि मैं उनके साथ एक उसमें था जब मध्य प्रदेश के उद्योगपतियों की बैठक हुई। उस उद्योगपतियों की बैठक में बहुत बड़े बड़े उद्योगों से जो तीन तीन चार चार हज़ार करोड़ की इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, जो बायो ड्रग्स बनाना चाहते हैं मध्य प्रदेश में, उनसे लेकर एक मिठाई वाला तक था। तो जब उस उनकी मिठाई बनाने वालों की जब बात आई और उसने जब अपना विज़न सर, सरकार के सामने रखा तो सारे लोग चौंक गए और उन्होंने कमलनाथ जी ने कहा कि यस आप इधर आइए आगे निकल के। और उसने कहा कि साहब जो है मध्य प्रदेश आलू में बहुत रिच है और आलू के हम जो है आलू हमारे यहाँ से लोग ले जाते हैं, आलू की सेल्फ लाइफ है आठ दस दिन साहब में उसके बाद सड़ जाता है वो। तो मैंने एक ऐसी टेक्निक ली है और ऐसा मैंने एक प्लांट लगाना, लगाने जा रहा हूँ, जिसमें हम आलू को पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे, डिहाइड्रेट करके, और उससे वो पाउडर फॉर्म में जब आलू आएगा तो वो ढाई से तीन साल उसकी शेल्फ लाइफ हो जाएगी, उसे ख़राब नहीं होगा और उसको हम एक्सपोर्ट करेंगे। तो उसने बताया कि 1600 कर्मचारी ऑलरेडी उसके साथ काम कर रहे हैं। जितने बड़ा विजन कभी कोई मत सोचते, आपने इसकी चर्चा भी सुनी हो पंद्रह साल के राजकाज में कि मध्य प्रदेश में एक इतना अच्छा एंटरप्रीनियर काम कर रहा है, इसकी चर्चा भी अगर मीडिया ने सुनी हो तो आप बता दीजिए।
नहीं, कोई चर्चा नहीं, चर्चा तो हमने आलू से सोना बनाने की करी।
सुनिए सुनिए, तो वही मैं कह रहा हूँ, ऐसे ही बनता है आलू से सोना। सोलह सौ लोग काम कर रहे हैं उसके साथ, और कमलनाथ जी ने उससे कहा कि क्या चाहते हैं आप, तो उसने कहा कि आप जो है एक कन्फेक्शनरी क्लस्टर बना दीजिए, जहाँ पर छोटे छोटे आज तंग गलियों में वो लोग अपनी फैक्ट्रियाँ चलाते हैं, उनको 25 तरह की परेशानी होती है क्योंकि बीसियों साल से वो काम कर रहे हैं। अगर हम उन्हें एक क्लस्टर बना देंगे तो एक पूरा सिस्टमेटाइज्ड बिजनेस खड़ा हो जाएगा। कमलनाथ जी ने उसको तुरंत एक्सेप्ट कर लिया। कमलनाथ जी की सरकार ने पहले दिन ही आते आ, आके जो है चार गारमेंट पार्क की घोषणा कर दी। कमलनाथ जी से जो है एक जब ये बायो ड्रग्स की बात हो रही थी तो उन उद्योगपतियों ने कहा कि साहब हमारी सबसे बड़ी समस्या ये है कि हमारे पास सीमित पूंजी है और हम कानून ऐसे हैं कि वो हमसे कहते हैं कि हर इकाई को जो है अपना एफ्लुएंट प्लांट लगाना है। हमारे पास एफ्लुएंट प्लांट लगाने लायक पैसे नहीं होते तो हमारी फिर इंडस्ट्री नहीं आ पाती। अब अगर कानून का भी सम्मान होना चाहिए, वो वो इसमें असहमत नहीं है, लेकिन उनकी हैसियत नहीं है कि वो एफ्लुएंट प्लांट डाल पाएँ। तो कमलनाथ जी ने उनसे पूछा कि आप कैसे क्या चाहते हैं, इसमें क्या करना चाहिए? तो उन्होंने सुझाव दिया कि साहब सरकार अपनी तरफ से एक कॉमन एफ्लुएंट प्लांट बना ले और उसमें एक क्लस्टर बनाए, उसमें 40-50 इंडस्ट्री आ जाए, जितना जो उत्सर्जन करके उसमें कचरा डालेगी जो फैक्ट्री, उतना वो उसका किराया दे देगी। तो उन्होंने कहा वेरी गुड, ये विजन अच्छा है।
विजन अच्छा है,
तो ऐसे उन्होंने तत्काल इस पर एक्शन किया और उन्होंने कहा कि हम एक कॉमन एफ्लुएंट प्लांट डाल देंगे। तो आज जो है 40 इंडस्ट्री फार्मास्यूटिकल की बड़ी इंडस्ट्री मध्य प्रदेश में आने के लिए अपनी उत्सुकता दिखा रही है।
हम शुभकामनाएँ देंगे कि ऐसा हो और कम से कम मध्य प्रदेश के लोगों को उसमें रोजगार मिले। अब बात करते हैं चुनाव की। लोकसभा चुनाव आ गया है, सवाल उनतीस सीटों का है, उनतीस बहुत होती हैं।
उनतीस में से जो है 25 का लक्ष्य लेके चल रहे हैं और जी हाँ, निश्चित रूप से उसके पहले हम 12 भी जीते थे और इस बार भी जो है परिस्थितियाँ ऐसी हैं कि हम परिवर्तित कर देंगे वातावरण को और बीजेपी को बहुत नुकसान उठाना पड़ा।
पिछली बार दो सीटें जीते थे आप। बीजेपी को नुकसान उठाना पड़ेगा, वो दिख भी रहा है जो चुनाव के पिछले चुनाव के परिणाम थे, और लोगों का मन, वोटर का मन पढ़ना बहुत आसान नहीं होता है। लेकिन एक कल कमलनाथ जी ने छिंदवाड़ा में कहा है कि मैंने दिग्विजय सिंह जी से कहा है वो चाहे जहाँ से चुनाव लड़ लें और कठिन सीट से लड़ें।
देखिए, दिग्विजय सिंह जी जिस कैलिबर के और जिस ऊंचाई के नेता हैं, उनके लिए ये कोई बड़ा दिक्कत की बात नहीं है, वो लड़ सकते हैं। और हर जगह से वो योग्य उम्मीदवार हैं, क्योंकि हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में उनकी पहचान है, हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में लोग उन्हें एज ए लीडर मानते हैं। तो कमलनाथ जी ने अगर ये कहा है तो ये कोई अतिशयोक्ति नहीं है। आज कमलनाथ जी भी बहुत ऊंचाई के नेता हैं, आज सिंधिया जी भी बहुत हाइट के नेता हैं,
को नकुलनाथ जी को छिंदवाड़ा से चुनाव लड़ाना है।
जीत कर आएँगे वो।
कितनी बाईस पच्चीस क्या टारगेट क्या है कि कितनी अभी तक आपके लगातार सर्वे हुए हैं, नतीजे आप लोगों को पता ही होंगे सर्वे के।
हमारा हमारा लक्ष्य पच्चीस का और भगवान चाहेगा तो सीटें इतनी जीत कर आएँगे।
बीजेपी का भी लक्ष्य शायद इतना ही है,
नहीं, बीजेपी का लक्ष्य तो इतना नहीं है, नहीं है, वो तो उनतीस की बातें कर रहे हैं। और बीजेपी हमें, हाँ, बीजेपी हमेशा ऐसे लक्ष्यों की बात करती है जो बाद में हास्यास्पद बनते हैं।
तो पिछली बार भी दूसरे की बात करते थे।
जहाँ जहाँ उन्होंने जो जो लक्ष्य रखा है उसके बाद
अभी अभी मुझे जितनी जानकारी मिली भूपेंद्र जी, राहुल गांधी जी का विजन ये है कि नए लोग सामने आना चाहिए, फ्रेश चेहरे सामने आना चाहिए, लेकिन मध्य प्रदेश में जिस तरह की चीज़ें चल रही हैं उससे ऐसा नज़र नहीं आ रहा कि बहुत नए लोगों को आप लोग चुनाव लड़ाने के मूड में हो।
देखिए, जो लोकसभा का चुनाव है वो तो पार्टी लड़ती है, संगठन लड़ता है। तो जिन लोगों के साथ संगठन का सहयोग है या बनाया जा सकता है, ऐसे चेहरे अक्सर लोकसभा में सामने आते हैं। तो उनमें नए भी होते हैं और पुराने भी होते हैं। कुछ प्रयोग भी ऐसे मौके पर किए जाते हैं जो विधानसभाओं में किए जाना संभव नहीं होते हैं। तो संभव है कि ऐसे कुछ प्रयोग होंगे, कुछ नए चेहरे भी आएँगे और कुछ पुराने चेहरे भी रहेंगे। और इसी कॉम्बिनेशन से जो है, चूँकि पार्टी चुनाव लड़ती है तो इसमें संगठनात्मक गतिविधियाँ ज़्यादा चुस्ती और दुरुस्ती की हैं। हमारे ट्रेनिंग कैंप्स और हमारे जो है संपर्क के कार्यक्रम चालू हैं और जिलों जिलों में ये कार्यक्रम चल रहे हैं।
इस इशू इशू क्या होंगे मध्य प्रदेश में, आप लोग किन मुद्दों को उठाएँगे?
कर्ज माफ़ी बहुत बड़ा इशू है। सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण आज कमलनाथ जी की सरकार ने दिया है ओबीसी को, ये बहुत बड़ा इशू है। ये सामाजिक न्याय का जो लोग दम्भ भरते थे वो पंद्रह साल इस पर निश्चिंतता की नींद सोते रहे, उनके लिए आईना है ये। आज जो है सत्तर सौ दिन का अनिवार्य रोजगार किसी भी बेरोजगार नौजवान को शहरों में और गाँव में देने की बात जो है, ये कोई छोटी योजना नहीं है। चार हज़ार रुपये का भत्ता देने देने की बात
मैंने चौरासी दिन पचासी दिन बीत गए, जो कुछ इस दौरान हुआ है उसके ऊपर चुनाव लड़ा जाएगा।
निश्चित रूप से
बीजेपी तो राष्ट्रवाद, देश, इस तरह की बातें कर रही है, वो तो लोकल इशू उठा ही नहीं रही।
बातें इसलिए कर रहे हैं कि उनके पास अपनी सरकार का कुछ बताने के लिए नहीं है, कुछ शोकेसिंग नहीं हो सकती। वो कैसे कहेंगे कि उन्होंने पंद्रह लाख का वादा किया था, किसी के खाते में नहीं आए? वो ये कैसे बताएँगे कि उन्होंने दो करोड़ लोगों को रोजगार और नौकरी देने की बात की थी, किसी को नौकरी नहीं दे पाए, उल्टे साठ लाख लोग इस देश में बेरोजगार हो गए। वो कैसे कहेंगे कि उन्होंने नोटबंदी के माध्यम से दावा किया था कि पूरा देश जो है सुनहरा हो जाएगा, आतंकवाद समाप्त हो जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं घटित हुआ। आज ये पोल खुल रही है कि आरबीआई ने विरोध किया था इसका, और आरबीआई को दरकिनार करते हुए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जैसी संस्था को उन्होंने नोटबंदी का दुर्भाग्यपूर्ण कदम उठाया। तो ये तो देश के सामने है, ये चीज़ों पर बोल नहीं सकते।
एक मसला और आया, अब सर्जिकल स्ट्राइक होती है, सर्जिकल स्ट्राइक हुई, पहले भी होती रही है, युद्ध पहले भी हुए हैं, इसको लेके बड़ी शीशा लीडर राजनीतिक दलों की तरफ से की गई। एक विचारक के नाते आपको सब ठीक लगता है?
देखिए, इसमें दो चीज़ें हैं जिनको गलत तरीके से प्रस्तुत किया जाता है। भारत की सेना को पहली बार सामने आकर इस बात की सफाई देना पड़ी कि हमने तो गिनती बताई नहीं। तो ये ये, ये इस सेना का अपमान है कि सेना का सम्मान है? सेना को ये सफाई देनी। तो सुनिए, मेरी मेरी नहीं बता रहे, ये गिनती किसने बताई और उन्होंने क्यों बताई गिनती? सेना से बाहर जाकर, सेना की सीमाओं से बाहर जाकर, सेना के सेना की अस्मिता से बाहर बाहर जाकर क्यों नहीं सर, उनके नेताओं ने तो क्यों बत, वो नेता ही सरकार है।
है? सरकार ने तो कभी नहीं बताई। सरकार, हाँ, नेताओं ने बोली, सरकार की तरफ से तो कभी नहीं बताई।
आज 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 ऐसा कौन सा निर्णय सरकार में नहीं हो रहा जो अमित शाह जी करते हैं? और वो अगर गिनती बता रहे हैं तो उन्होंने कहाँ से गिनी? सवाल देश की जनता अमित शाह जी से कर रही है और वो सेना की आड़ में छुपना चाहते हैं। सेना से तो सवाल ही नहीं किया लोगों ने। सेना का तो आदर कर रही, जगह जगह पूरे हिंदुस्तान के लोग उनके लिए जश्न मना रहे हैं, उनके शौर्य की पूजा कर रहे हैं, उनके परिवारों से लोग जुड़ने की चेष्टा कर रहे हैं। सवाल बीजेपी से किया गया कि आप ये फर्जी गिनती क्यों बता रहे हैं, जवाब नहीं दे रहे, दे पा रहे हैं, इसलिए जो है सेना को सामने खड़ा कर रहे हैं। तो ये एक तरह का नकली राष्ट्रवाद है। राष्ट्रवाद ये नहीं है। और राष्ट्रवाद, माफ कीजिए, आज देश में सब इससे भी बड़ा सवाल है, किसने अपमान किया? उसके बाद बालकोट के बाद 10-12 सैनिक और शहीद हो गए हमारे। क्या हम रोक पा रहे हैं चीज़ों को? इसका जवाब नहीं देना पड़ेगा। अगर आप क्रेडिट लेना चाहते हैं, चीज़ों का श्रेय लेना चाहते हैं, तो श्रेय भी तो आपको लेना पड़ेगा। आज देश में जो है हमारे सेना के एक एक मिनट, सेना के कैंप पर हमला हुआ, पठानकोट के एयरबेस पर हमला हुआ, पठान के पठानकोट के एयरबेस में घुसकर पाकिस्तान के आतंकवादियों ने हमला हमारे सैनिक के परिवारों तक पर किया। आपने उसकी पाकिस्तान की आईएसआई एजेंसी से जांच करवा दी, उनसे आपने मुआयना करवा दिया उसका। ये सेना का अपमान नहीं था? ये सेना के साथ ये ये अपमानजनक घटना करने वाले लोग कौन हैं? और क्या उन्होंने इसकी सफाई दी? क्या उन्होंने देश से माफी मांगी कि उन्होंने जो है दुश्मन देशों से हमारे एयरबेस की जांच करा दी?
मुझे लगता है कि जो जनता जनार्दन है वो बड़ी जागरूक है और लोकसभा चुनाव में वो सारा हिसाब किताब तो करेगी। अगर कांग्रेस से खफा होगी तो कांग्रेस को सबक सिखाएगी और बीजेपी से खफा होगी तो उसको भी नाको चने चबा देगी।
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। और करना भी चाहिए, सवाल पूछना चाहिए। आज आज इस
क्योंकि मुझे लगता है कि राजनीतिक दल उतने बड़े देश प्रेमी हो या ना हो, राजनीतिक दल उतने बड़े राष्ट्रवादी हो ना हो, हमारी जनता जरूर राष्ट्रवादी है।
आज पूरे देश पर, माफ कीजिए उपाध्याय जी, पूरे देश पर आज जो है मल्टीनेशनल्स का कब्जा हो गया है। हंड्रेड परसेंट एफ़ कौन लाया? आज देश का पूरा व्यापार मर गया है। आज इससे बड़ी सड़ी हमारी नहीं साहब, नहीं सुनिए, मनमोहन का विरोध कौन करते थे लोग?
ये ये शुरुआत तो मनमोहन सिंह जी करके गए थे, ये तो होना ही था।
मनमोहन सिंह तो बात कर रहे थे उनचास परसेंट वो उनचास परसेंट की बात, वो नाइन परसेंट की बात कर रहे थे।
मनमोहन सिंह जी जो बात कर रहे थे, उस वही चीज़ें आगे बढ़ती हुई आई हैं।
जो लोग फोर्टी नाइन परसेंट का विरोध कर रहे थे, वो हंड्रेड परसेंट लेकर आ गए। आज पूरे देश के छोटे छोटे उद्योगों पर किन का कब्जा हो गया? ये बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक है जो हमारी अर्थव्यवस्था पे करवा दी है लोगों ने। इस सर्जिकल स्ट्राइक की कोई चर्चा नहीं कर रहा। आज लोगों के हाथ में पूंजी नहीं है। पहली बार इस देश में ऐसा हो रहा है कि बीएसएनएल के लोगों को तनख्वाह नहीं बैठी है।
दिक्कत दिक्कत हर तरफ़ से।
बीएसएनएल जैसे ऑर्गेनाइजेशन के लोगों को तनख्वाह नहीं मिली, ये पहली बार हो रहा है इस देश में।
छोटा सा शेर,
ये सर्जिकल स्ट्राइक है।
एक शेर सुनाता हूँ आपको और आज के इस कार्यक्रम को मुलतवी करते हैं। वो शेर है कि वो बिका है कितने करोड़ में, जरा इसका हाल बताइए। एक शख्स भूख से मर गया, एक खबर तो कोई खबर नहीं। हर तरफ समाज में विद्रूपता है, राजनीति में विद्रूपता है। ऐसे प्रयास करने चाहिए सबको मिलके कि यथास्थिति बन जाए, देश में सब कुछ ठीक ठाक हो जाए। और हम आपको शुभकामनाएं देते हैं कि जैसा आप चाह रहे हैं वैसे परिणाम कांग्रेस को मिले और आप कुछ अच्छा कर पाएँ। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।